जैसे ही इस मचली को पानी से बाहर निकाला जाता है, तो ये गुबारे की तरह फूल जाती है। इस मचली का नाम है पुफर फिश, जिसे बैलून फिश भी कहा जाता है। दरसल ये मचली अपने आपको इसलिए फुलाती है ताकि शिकारियों से अपनी जान बचा सके, क्योंकि फूलने पर शिकारी इसे नहीं खा पाएगा। वैसे ज्यादातर लोग ये मानते हैं कि ये मचली अपने अंदर हवा भर लेती है, लेकिन ऐसा नहीं है, बलकि ये मचली अपने अंदर पानी भर लेती है, और खत्रा चले जाने पर ये मचली नॉर्मल हो जाती है।